Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं जिसके बारे में आपको पता होना बहुत ही ज़रूरी है। जी हाँ, हम डिस्कस करने वाले हैं factor of safety के बारे में। क्या होता है ये factor of safety, इसका क्या इंपॉर्टेंस है, हम एक एग्जाम्पल के साथ बहुत ही आसान तरीके से समझेंगे इस वीडियो में। तो स्टार्ट करते हैं इसके फॉर्मूला से। तो factor of safety का फॉर्मूला होता है मैक्सिमम स्ट्रेस अपॉन वर्किंग और डिजाइन स्ट्रेस। अब इन दोनों चीज़ों को समझते हैं। मैक्सिमम स्ट्रेस वो स्ट्रेस होती है जिस लिमिट को क्रॉस करने के बाद में आपका ऑब्जेक्ट जो है वो फेल हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, हमारे पास एक स्टील की रॉड है जिसका मैक्सिमम स्ट्रेस जो है वो है 500 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, ठीक है, वो इसका मैक्सिमम स्ट्रेस है। अब हम बात करते हैं वर्किंग और डिज़ाइन स्ट्रेस की, यानी कि वर्किंग और डिज़ाइन स्ट्रेस आखिर क्या होता है। एक्चुअल में जितना स्ट्रेस वहाँ पर अप्लाई होगा वर्किंग के दौरान उसे ही कहा जाता है वर्किंग और डिज़ाइन स्ट्रेस। तो हमारा जो रॉड है, सपोज करिए, वहाँ पर उसका जो वर्किंग और डिज़ाइन स्ट्रेस जो आ रहा है वो आ रहा है 100 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। तो चलिए अब हम इस वैल्यू को पुट कर देते हैं इस फॉर्मूला में, factor of safety के फॉर्मूला में। हमारा मैक्सिमम स्ट्रेस कितना था, वो था 500 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, और हमारा वर्किंग और डिज़ाइन स्ट्रेस कितना है, वो है 100 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। तो यहाँ पर आंसर क्या आया, अगर हम 500 को डिवाइड करेंगे 100 से तो हमारा आंसर आ रहा है 5, यानी कि यहाँ पर factor of safety जो है वो है 5। इसका मतलब ये है कि हमारा जो रॉड है वो 5 गुना ज़्यादा मजबूत है, 5 गुना ज़्यादा लोड ले सकता है जितना उस पर लगने वाला है, यानी कि जितना स्ट्रेस उस पर लगने वाला है वर्किंग के दौरान उससे 5 गुना ज़्यादा वो स्ट्रेस ले सकता है। Factor of safety increase the safety of people and reduce the risk of failure of a product, यानी कि factor of safety safety को इंक्रीज करता है और प्रोडक्ट के फेलियर होने के रिस्क को कम करता है। क्योंकि अगर एक स्ट्रक्चर फेल होगा तो वहाँ पर बहुत सारी इंजरीज होंगी, डेथ्स होंगे और कंपनी को भी बहुत सारे फाइनेंशियल लॉसेस होंगे। अगर ब्रिटल मटेरियल के लिए हम factor of safety निकालते हैं तो मैक्सिमम स्ट्रेस वहाँ पर अल्टीमेट स्ट्रेस हो जाता है, लेकिन अगर हम उसे ही डक्टाइल मटेरियल के लिए निकालते हैं factor of safety तो मैक्सिमम स्ट्रेस जो है वो यील्ड स्ट्रेस हो जाता है वहाँ पर। Factor of safety हमेशा 1 से ज़्यादा रहेगा, यानी 1 से ज़्यादा रहेगा हमेशा। Factor of safety नंबर है, इसका कोई भी यूनिट नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो थी हमारी factor of safety के ऊपर। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर 1% ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।